समंदर के वजह से they all need strong navies <laughs> to deal with China.
Sri Lanka के साथ फ्रांस जो है वो नेवल एक्सरसाइज कर रहा है, मसल फ्लेक्स हो रहे हैं। तीसरी बात यह है कि भारत के कई retired army general they are in Taiwan.
जय हिंद दोस्तों, Modi Days में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो दोस्तों, आज Pak media बात करें कैसे भारतीय आर्मी जनरल्स taiwan में गए हैं एक सिक्योरिटी समिट के लिए, जिसे देख के चीन बौखला गया है और चीन इससे भी बौखला गया है कि अभी malabar exercise हो रही है और भारत और क्वाड के जो मेंबर है वो अपनी नेवल पावर दिखा रहे हैं, जिसकी वजह चीन पूरी तरह से बौखला गया है और चीन को लगता है कि साउथ चाइना सी में उसकी जो नौटंकी थी अब वो चीन नहीं कर पाएगा। तो pakistani media आज इस पे बात करेगी, ये सब देख के चीन की हालत कैसे पतली हो गई है। दोस्तों, ये वीडियो बहुत ही मजेदार है, तो इसे आप पूरा जरूर देखिएगा। तो इसीलिए और इंतजार न करके ये वीडियो देखते हैं।
अच्छा डॉक्टर साहब, ये बताइए कि ये जो malabar exercises हो रही हैं, ये अभी ऑस्ट्रेलिया में चले गए और बल्कि मैं देख रहा था कि Japanese and Indian navy vessels जो हैं they stopped by Pacific island में जितने भी कंट्रीज हैं, सोल नॉट जितने भी हैं बट सोलोमन आइलैंड्स जो है, पापुआ न्यू गिनी, इन सारे एरियाज में घुलते गलाते। कई जगह पर तो मुझे ये भी सुनने में मिला कि जो ये जो सारे ममालिक हैं ये अपना कोई नेवल एग्रीमेंट भी करने जा रहे हैं कहीं ना कहीं पे। आपको क्या लगता है india बिलीव्स कि this is a good time to expand its navy?
तो जहाँ तक कि india के सवाल है भाई, देखिए आप india का जो मेजर परचेजेस हुए हैं डिफेंस के इस साल, छब्बीस Rafale which are marine Rafales ना, वो एयरक्राफ्ट कैरियर से ऑपरेट होंगे। फिर उसके बाद उन्होंने तीन सबमरीन फ्रांस से ख़रीदी, छः जर्मनी से ऑर्डर किए हैं, राइट। तो तो the focus clearly is on navy. और जो इंडो पैसिफिक है, it it is about two oceans, Indo Pacific community, so this is a maritime issue. India diplomacy भी करता है थ्रू परचेज। किसी मुल्क के साथ अगर दोस्ती बढ़ानी है तो वेपन्स खरीदना भी एक तरह से डिप्लोमेसी है, लेकिन it is driven by threat perception ना। और india का जो थ्रेट परसेप्शन है चाइना और पाकिस्तान का, they are land based threat, ये नहीं कि पाकिस्तान समंदर से तो नहीं अटैक करने वाला, बट the US project जो पावर करता है थ्रू नेवी करता है ना।
तो US projection is through navy. अगर जापान अपने आप को डिफेंड भी करेगा, काउंटर अटैक भी करेगा चाइना, तो नेवी, जहाँ पे ऑस्ट्रेलिया का सवाल है वहाँ पे भी समंदर के वजह से they all need strong navies <laughs> to deal with China. So India will have to continue to balance Indo Pacific की ज़रूरत है। If India अगर पेट्रोल करना चाह रहा है ना पूरा इंडो पैसिफिक, तो then it will need a very strong navy to go with.
उन्होंने China is going through many issues internally, उनकी इकोनॉमी भी डिफ्लेशन का शिकार है।
हुँ।
एक तो एक लफ्ज होता है इन्फ्लेशन, एक होता है डिफ्लेशन।
हुँ, हुँ।
इस वक्त वहां डिफ्लेशन का शिकार है उनका, आ, और इस इंडियन ओशन के अंदर काफी एक्टिविटीज तेज हो चुकी हैं और उनका उनका बहाना बनाकर तकरीबन तीन हजार अमेरिकन जो है वो डिप्लॉय कर दिए गए हैं उस एरिया में, और दो शिप हैं वो उनको डिप्लॉय किया गया है। और श्रीलंका के अंदर श्रीलंका के साथ फ्रांस जो है वो नेवल एक्सरसाइज कर रहा है, मसल फ्लेक्स हो रहे हैं। तीसरी बात यह है कि भारत के कई retired army general they are in Taiwan. यहाँ पे ये बात है कि वो शायद they are going there and providing them the military their expertise. तो इस वक्त काफी इस खित्ते के अंदर काफी जो है वो गर्मा सर, गर्मी सर्दी चल रही है और इसमें जो सर चाइना को, China is desperate as well, और चाइना की डेस्परेशन में पाकिस्तानी जो कि हमेशा पहले भी उसकी डेस्परेशन का फायदा उठाते रहे हैं, अपनी भारत के साथ जो नफरत या दुश्मनी को बेचते रहे हैं, मेरे ख्याल में this another golden opportunity for them to do it instead of America की तरफ वो देखें सात समंदर पार। आ, लेकिन आ, उनकी तरफ जिनकी नजरें होती हैं वो ज्यादातर जो अमेरिकन सपोर्टर पाकिस्तानी रूलिंग एलीट होती है, उनका इंटरेस्ट लंदन में और अमेरिका में ज्यादा होते हैं, उनके बच्चे यहाँ होते हैं, जायदादें यहाँ होती हैं, तो उनको कमीशन किकबैक्स लेना, पैसे लेना आसान होता है उनके लिए। भारत के साथ ट्रेड आपकी जरूरत है, आपके इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए जरूरी है आप भारत के साथ ट्रेड करें। ट्रेड तभी होगा जब आपके उनके साथ कोई रिलेशनशिप हो। आपके अफगानिस्तान के साथ ट्रेड जरूरी है, वो तभी हो सकता है वो करेगा जो उसको पाकिस्तान के साथ प्यार हो, जो पाक, जिसके बच्चे पाकिस्तान में रहते हो, जो चाहता होगा कि पाकिस्तान सरवाइव करे, पाकिस्तान तरक्की करे। तो आपको इनमें से कोई नजर आता है तो मुझे बता दें। ये सारे फॉरेन आपके जितना ब्यूरोक्रेसी और ये फ्रॉड कंप, ये कंपनियां फ्रॉड, मैं तो उनको फ्रॉड कंपनियां कहूंगा जो पॉलिटिकल पार्टीज आप कहते हैं, इनमें से किसी का बच्चा पढ़ता है पाकिस्तान में, को पढ़ता रहता है, कोई सवाल ही नहीं पड़ता।
हुँ।
इनको क्या जरूरत है भाई भारत?
नहीं, कोई नहीं।
ये भारत के साथ ट्रेड तो वो करेगा जिसके बच्चे पाकिस्तान, जिसको पाकिस्तान का फ्यूचर चाहिए होगा।
चलिए दोस्तों इस वीडियो पे बात करते हैं। तो ये मालाबार एक्सरसाइज हर साल होती है, तो इसमें कोई नई चीज़ नहीं है। अभी चीन इसीलिए बौखला गया है कि जैसे Pak media ने कहा कि चीन की इकोनॉमी अच्छी नहीं जा रही, अभी चीन डिफ्लेशन से गुजर रहा है और चीन में रिसेशन आने के चांसेस ज़्यादा है क्योंकि चीन का एक्सपोर्ट भी कम हो गया है। अमेरिका और चीन का एक्सपोर्ट बहुत ही ज़्यादा था, वो भी 25% फॉल कर गया है और चीनी इकोनॉमी अमेरिकी एक्सपोर्ट के भरोसे जिंदा थी। तो अब चीन और अमेरिका के बीच जो झगड़ा चल रहा है उसके बाद फ्यूचर में भी ये इकोनॉमिकली ठीक होगी ये मुझे नहीं लगता। तो इसी वजह चीन और भी ज़्यादा डरा हुआ है कि अमेरिका और भारत दोनों से चीन की दुश्मनी चल रही है और ये दोनों देश अब चीन के खिलाफ एक साथ हो गए, तो इसीलिए चीन डरा हुआ है कि साउथ चाइना सी में उसकी जो चौधराहट थी वो ख़त्म होने वाली है और malabar exercise इसका ही एक पार्ट है। और भारत अपनी नेवल पावर चीन को काउंटर करने के लिए बढ़ा रहा है क्योंकि पाकिस्तान के पास कोई नेवल पावर नहीं है, तो ये भी चीन को अच्छी तरह से पता है। और जहाँ तक ये चीज़ है कि taiwan में भारतीय आर्मी जनरल्स गए हैं, तो इससे भी चीन बौखला गया है कि भारतीय आर्मी taiwan में क्यों गई है, क्योंकि पहले ही अमेरिका taiwan में बैठा हुआ है, तो इसीलिए चीन ज़्यादा डरा हुआ है। और आखिर में मैं ये कहूँगा कि चीन जो अपने आप को सुपर पावर कह रहा था, तो चीन को डरने की तो कोई ज़रूरत नहीं है। अगर भारत और अमेरिका ने मिलके भी चीन को हमला किया तो चीन तो सुपर पावर है, चीन तो इन्हें संभाल सकता है, तो चीन इतना डरा हुआ क्यों है? क्योंकि चीन को ही पता है कि वो कितना सुपर पावर है। तो चलिए देखते हैं कि फ्यूचर में क्या होता है। दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए बहुत शुक्रिया और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you very much.